वॉम्बे के मॉल में ना मॉल कंदरी पंडित लोग बैट रहते हैं उनका अलग स्कैम चल रहा है यार उस पंडित का बेसिक स्कैम होता है वो शॉपिंग के बाद में आपर ममी चाची को पगड लेता है और ममी चाची को फ्यूचर नहीं बताता है उनको बस अप्रिशेट करता है वो सारी बाते बोलता है जो घर पे पापा और चाचा नहीं बोल रहे है ममी का हाथ लेकिए आपने पुरे परिवार को जोड कर रखा है ममी चाख हाँ मैनी ते जोड कर रखा है हाँ छोटी बहुत तो चूतिया कुछ भी नहीं करती ही बहु मांगी ती डीवा मिल गई बोलती मैं सोफ़ भी नहीं बैठती मैं पलकों पर बैठती हूँ बोला बेटी सर्दर दोरा चाहे बना दे तो मिरुको वोड का टकिला और रम मिक्सर के दे दी यह कौन सिटी है यह लाइटी है ममी जी आपको यही लगेगी बड़ जनुरली थिंग मेरको लगता है कि हमारे इंडिन सुसाइटी के डबल स्टेंडर्स थे अम मर्दू की क्या एक्सपेक्टेशन थी शादी का दे क्या वाइफ आपके गर में शिफ्ट लेकिन मर्दों को सुसुराल पुरे साल में मुश्किल से दो या तीन नहीं जान है लेकिन आउट लेस तू फिल करता है मेरा शादी का अधने सरनेम चेंज हो गया है मेरी जॉब चेंज हो गया यह छोड़ मेरा पेट कुता चेंज हो गया मतलब मेरा नेम प्लेस एनिमल तेंग सारे चेंज हो चुक है लेकिन आउट फिल करते हो यह लाइन मेरी वाइफ ने डलवाई है और यह मुझे जन्यूली समझ नहाता है मर्द लोग सिस्रॉल जाने में कत्राते क्यों है यार जबकि सिस्रॉल में हमको लाइफ का बेस्ट्रीट्मेंट मिलता है वहाँ पर आप दमाजी हो आपको सिफ प्रेजेंट होने के लिए लेफाफा मिल रहा है वह भी शगुन का जबकि सारव आपके फैमिली को भी पता कितने बड़ आप शगुन हो जिस पंडीजी ने आपकी कुंडली देगी थी उन पर शेनी बैढ़ यादा यार वो बिचारे आज मॉल में बैटने तोता लेकर और दोनों में एस्ट्रोजर तोता है सलसुराल तो बेस्ट जगह होती है इस दमाजी यार वहाँ पर आप किंग अफ दे वर्ल्ट होती है टॉप अफ दे फूड चेन अरे रियल किस्सा है एक बार में उदर फंक्शन में लेट पहुचा मेरी बैटने की जगन नहीं थी नहीं थी तो वहाँ के दादा जी अपनी वीलचेर से खड़े होगा यार नहीं दमाजी पर आप पर जो प्लीज नहीं मैं अधर चिता पर लेट जाता हूँ वैसे भी नोटरी स्प्रेड में हूँ ससुराल में सबसादा पैंपर करती है लाड करती सासुमा और मेरी सासुमा का लाइफ में एक ही एजेंडा रहता है के तीन दिन में कितने किलो आम खिला दूँ पीछे ही पर जाती दौश आम कर दूँ तो आज आम कर दूँ मिला नहीं नहीं हो गया हो गया हो गया हरे मैंगो शेक कर दूँ मैंगो शेक कर दूँ भाई गॉड यार मैंने तीन दिन में इतने ज्यादा आम खालिया थे मैं सुबह मूदने के अंदर से माजा निकला यार अब आप लोग लाइफ में कभी माजानी भी पाऊगे जब सुराल में सबसे फुरा कटता सालेगा वो साला वैसे दो 300 पैसे दिन उदर राजा बेटा बनके गुम रहा होता है जैसे ही आपके एंट्री होती है इस दमाजी वो आपका परसनल सर्वेंट होता है यार वो बॉइ आपको दिया होता है जाओ इसको एक्स्प्राइट गरो है रहा है वो मेरा लगेज इठा रहा है वो मेरा ड्राइवर बन जाता है मैं क्रिकेट में बैटिंग कर रहा हूँ वो मेरे रनिंग कर रहा है ऐसे लग रहा है में मोधी जी वो मेरा अक्षे कुमार है इसलिए मुझे धो उल्टा लगता है मुझे लगता है आद्मी को सब्सूराल हर महीने जाना झाया हर महीने क्योंकि वहाँ प्रक्षिर आपके सारे पाप महाफ है वहाँ पर मैंने नाने के बाद में गीला तुलिया बिस्तर बेमे फैका तोल्टा मेरी सासुमा ने कामवाली भाई को डार दिया ये कोई जगा है बिस्तर रग नगी ये ले तौले के नीचे बिस्तर कौन रखता है अच्छा दमाजी आम कार दू मैं कर दू पाँच बिड़ों के आपने एक भी आम नहीं खा वर दफक दमाजी आ पिर मैं रात बर बैढ़ाएं ये और समझ मा आ गया किया मेर्द लोग सब्च्राण में आउट अधी इपल इसले इफिल करते है क्योंकि वह प्यम को रिस्पेक्ट मिलती है आधि बी रिस्पेक्ट के रिस्तू नहीं है हमें जैसी को रिस्पेक्ट देता हो तो में इस आदनी पर शख होने लग जाता है इसको मिर से क्या चीह है इसने मजे गुड मॉर्निंग विपल जी क्यों बोला है को यह एलाइसी एजेंट तो नहीं साला यह हरामी सेल्समेल होते हैं इनका बस चले अश्वत धामा को लाई फिशोनेस बेच दे मैं अश्वत धामा जो है माँ बारत में ते अमर ते मर नी सकते तो लाई फिशोनेस बेचने का क्या पॉइंट है इट इस लाइक आपने गंदारी को 3D गॉगल्स बेच दिये देखो मैं सारी लेडिस को बताना चाहता हूँ मैं आदमी लोग अपनी रिस्पेक्ट नहीं कर पाते हैं हम लोग जब सुबह आईना मेर देखते हैं मैं थोड़ी दिखते हैं के टीम लीडर है विश्णरी अच्छी वर है नहीं हम अपने सारे कांड याद आते कांड सौरब भाई मेरे पास कॉलेज में इतना ज्यादा पॉन कलेक्शन था मुझे नॉटी अमेरिका से क्रीं कार मिल गया था और फेक टेक्सी से ड्राविंग लेसेंस तो सौरब भाई आपके बड़िया लाइफ चल रहू थे अस दमाजी पर काहनी माता है ट्विस्ट दो साल बाद उस खांडान में छोटे दमाजी आते आपकी वेल्यू हो जाती है कम दो साल बाद एक और शोटे दमाज आपकी वेल्यू गिरते गिरते लॉफ दिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी के साब से अब आप दमाद इंडेस्ट्री के अडवानी जी बन जाते हो फूफा जी फूफा जी अपसे कोई कुछ नहीं पूच रहा होता है कुछ सी देके साइड में बिठा देके साल नेगेटिव आद मीं साल मूर खराब परता सका है मेरे को बोल रहा कहने में मज़ा नहीं आया सारे पकोड़े सेम साइस के नहीं थे पहली बात तो पकोड़े नी मंचूरे ने देहाती वाइट पास्ता काउंटर पे जाके बोल रहा भाईया एक प्लेट छोड़े पाइप देदू पाइप पे वाओ इसलिए फुफा जी वो आदमी कभी खुशनी हो सकता हमेशा दुखी रहता है वो आदमी यार फुफा जी एक लौत ऐसे आदमी है जो स्ट्रिक प्लब सब भी बाहर नारास होके निकलेंगे मज़ा नहीं आया वो स्ट्रिपर्स ने हमसे तो पुछा ही नहीं वो तो अपने पॉल पे लगी हुई थी लैप में ही नहीं आई हमारी तो गोध पर नहीं हुई बताओ उपर से मूँ दिखाए का लिफाफ और ले लिया और स्ट्रिपर्स के भी पकॉर्णे सेम साइस के नहीं थे मैं हम थोड़ेगा डवल मीनिंग करने पड़ते हुई यंग्सनस को इसी में मज़ा आता है क्या करें बदाओ हमें भी तो टिकेट बेशने गंदा है पर धंदा है और वो आठ ही क्या जिसमें कॉमर्स ना हूँ आप सारे न्याउन पे जोक्स न्जॉए गर्रों मैं देख रहा हुए यह तो थौट मी चलेगे थे भी के स्ट्रिपर्स के कहा पकोड़ होते है यार उनके तो कॉफते होते है लेकिन जो सासुराल का जो बेस्ट पार्ट होता है जो मैंने रिलाइस किया जो बेस्ट पार्ट होता है यह होता है कि आपकी वाइफ बिल्कुल पावरलेस हो जाती वहाँ पे वाइफ आपको डाट नी पाती है क्योंकि आपके पास सासुमा की Z-plus security होती है उल्टा वो वाइफ को डाट देती है नहीं तो क्यों परिशान करेंगो बिचारे कुछ भी तो नहीं कर रहे कुछ भी तो नहीं कर रहे इन वाइफ इस लाइख हाँ यही तो प्रॉबल में कुछ भी नहीं कर रहे आदनी यार जब साहे दर सावान के दरा लेटाव आपके हुकुम देरा कोई मुझे चाहे देदो कोई मुझे मठी देदो कोई मेरे हुक्के का कोल चेंज कर दो किस सस्राल आया कुठे पाया आपे डांस प्रभम भी रखा देए चुपकर बौट जबान चिली तरी लगाव एक चुपकर दमाजी मेंगो फ्लेवर डाल दू पांच पीडो के आपने एक भी आम नहीं फुका वाट दमाजी ग्रेजी लेडी है यार बतलब मैंने सस्राल में आम को सॉलिड लिक्विड गैस तीनो स्टेट में गंसुम किया है आपके लिए मेंगो फ्रूट होगा मेरे लिए स्टेट्स और मेटर का चैप्टर था हुगा